नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। सभी का मैं खैर मकदम करती हूं दोस्तों। कांग्रेस को एक और शहादत देने के लिए तैयार रहना चाहिए, बल्कि अंदर ही अंदर वो तैयार हो भी गई होगी। एक बार फिर से नुकसान उठाने के लिए कमर कस लेनी होगी, क्योंकि अब राहुल गांधी के बाद बारी है खड़गे साहब की। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक गुजारिश है मेरी। आज जो लोग मुझसे पहली बार मिल रहे हैं, मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, वो मेरे चैनल को subscribe कर लें ताकि जो भी मेरा लेटेस्ट कंटेंट हो ना, वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मैं बात कर रही थी कि राहुल गांधी के बाद अब खड़गे साहब का नंबर क्यों आने वाला है। तो सभी चोरों का सरनेम मोदी क्यों होता है? इस बयान से जुड़े मानहानि केस में राहुल गांधी लोकसभा की सदस्यता गंवा चुके हैं। राहुल के बाद अब कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष mallikarjun kharge भी बजरंग दल को देश विरोधी ताकतों जैसा बताने पर मानहानि के एक ऐसे ही मामले में घिर चुके हैं। लगता है कि उनका भी यही हाल होने वाला है। अब देखिए, पंजाब की संगरूर कोर्ट ने आज उन्हें 100 करोड़ के मानहानि केस का सम्मन जारी किया है। संगरूर की सिविल जज सीनियर डिवीजन रमनदीप कौर की कोर्ट ने खड़गे को 10 जुलाई को कोर्ट में पेश होने का आदेश दिया है। कोर्ट ने यह आदेश हिंदू सुरक्षा परिषद और बजरंग दल हिंदू के फाउंडर हितेश भारद्वाज की याचिका पर दिया है। कोर्ट में दायर पिटीशन में हितेश भारद्वाज ने ये कहा है कि कर्नाटक विधानसभा चुनाव के दौरान mallikarjun kharge ने बजरंग दल की तुलना में देश विरोधी ताकतों से तुलना जो है उनकी देश विरोधी ताकतों से की है। खड़गे ने ये कहा था, मैं आपको बता दूं दोस्तों कि एग्जैक्टली खड़गे साहब ने क्या कहा था। उन्होंने ये कहा था कि जब भी कांग्रेस की सरकार आती है तो बजरंग दल और इस जैसे दूसरे देश विरोधी संगठन समाज में नफरत फैलाते हैं। एक और बात बड़े ध्यान देने की है दोस्तों, कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र के पेज नंबर 10 पे बजरंग दल की तुलना देशद्रोही संगठनों से की है और चुनाव जीतने पर इसे प्रतिबंधित करने का वादा किया। इसके बाद ये सब चीज़ें समझने के बाद ही कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया गया है। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि कर्नाटक विधानसभा चुनाव से 7 दिन पहले यानी कि 2 मई को कांग्रेस पार्टी ने अपना मैनिफेस्टो रिलीज़ किया था। इसमें पीएफआई और बजरंग दल जैसे संगठनों पर बैन लगाने का वादा किया था, यानी कि कांग्रेस की नज़र में पीएफआई और बजरंग दल एक ही समान है, एक जैसे हैं। कांग्रेस के वादे को लेकर के बजरंग दल ने देश भर में प्रदर्शन किया और चूंकि चुनाव का मौका था तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी उन दिनों उस स्टेट में रैलियां कर रहे थे। उन्होंने भी इस मुद्दे का जिक्र अपनी सभाओं और रैलियों में किया। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में बजरंग बली का मुद्दा काफ़ी जोर शोर से उठा। कांग्रेस ने मैनिफेस्टो में बजरंग दल को बैन करने का वादा किया। हालांकि बजरंग दल के विवाद के बीच कर्नाटक में कांग्रेस जीत चुकी है, लेकिन बजरंग दल को बदनाम करने को लेकर के ये मामला इस समय कोर्ट में पहुंच चुका है। वीएचपी की चंडीगढ़ यूनिट ने भी कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे को एक लीगल नोटिस भेज करके मानहानि के एवज में 100 करोड़ देने को कहा है। कांग्रेस मैनिफेस्टो में बजरंग दल पर बैन के वादे को लेकर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी तंज कसा था। उन्होंने 2 मई को विजयनगर की रैली में कहा था कि हनुमान जी की इस पवित्र भूमि को नमन करना बहुत बड़ा सौभाग्य है। दुर्भाग्य है कि कांग्रेस पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में बजरंग बली को ताले में बंद करने का निर्णय लिया है और ये भी कहा गया था कि पहले श्री राम को ताले में बंद किया और अब जय बजरंग बली बोलने वालों को ताले में बंद करने का संकल्प लिया गया है। ये देश का दुर्भाग्य है। उन्होंने कांग्रेस पार्टी को प्रभु श्री राम से भी तकलीफ होने की बात भी कही थी और अब जय बजरंग बली बोलने वालों से भी तकलीफ हो रही है कांग्रेस को, ये भी रैलियों में कहा गया था। अगले दिन उन्होंने अपील की थी कि जब पोलिंग बूथ में बटन दबाया जाए तो जय बजरंग बली बोलकर कांग्रेस को बताया जाए। तो दोस्तों, बजरंग बली पर अब कांग्रेस को जवाब तो देना ही है। राहुल पहले ही अपनी सांसदी गंवाए बैठे हैं। इसके अलावा भी कई मामलों में सोनिया और राहुल की काफ़ी शीशा लीदर हो चुकी है और अब सोचने की बात यह है कि खड़गे का क्या होगा, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में बजरंग दल को पीएफआई से कनेक्ट किया है, जोड़ा है, वैसा ही बताया है, तो ये शायद से उन्होंने सही नहीं किया, क्योंकि पीएफआई एक ऐसा दल आता है जो जिसने पिछले दिनों कुछ ऐसे काम कर दिए कि इसको बैन किया गया। लेकिन अगर कांग्रेस अपने मैनिफेस्टो में हिंदू संगठनों को बैन करने की बात करती है तो जाहिर सी बात है देश में बवाल तो होगा ही। और अब इस मुद्दे पे आ, कि सभी चोरों का सरनेम मोदी क्यों होता है, इस बयान को लेकर के जैसा कि राहुल गांधी की काफ़ी फजीहत हुई है, उनकी सांसदी गई है, उसके बाद अब कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष mallikarjun kharge भी बजरंग दल को देश विरोधी ताकतों जैसा बताने पर मानहानि के एक ऐसे ही मामले में घिर गए हैं। दोस्तों, इससे जुड़ा जो भी कंटेंट मेरे पास आएगा मैं सबसे पहले आपके साथ शेयर करूंगी। तो आज के लिए इतना ही। आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मेरा चैनल देखते रहिए। और ये मेरा वीडियो देखने के लिए आप सब लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।